Hello everyone, welcome to my YouTube channel civil at home. तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे से होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है what are couples. दोस्तों आपने इन जनरल जब आप अपनी क्लास में पढ़ा होगा, जब भी आपने कहीं पे पढ़ा होगा, तो दोस्तों आपने इसको couple of forces के नाम से भी पढ़ा होगा। ठीक है दोस्तों, तो बात एक ही है, what are couples और what are couple forces. ठीक है दोस्तों, तो आज का हमारा टॉपिक है what are couple forces और what are couples. तो दोस्तों सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखेंगे, then दोस्तों मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा एक पिक्चर के हेल्प से, एक इमेज के हेल्प से, जिससे दोस्तों आपको उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक बिल्कुल 100% क्लियर हो जाएगा। उसके बाद भी अगर दोस्तों आपका कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं हमेशा आपकी कमेंट का रिप्लाई करने के लिए यहाँ पर रेडी हूँ। ठीक है दोस्तों, तो आज की पहले दोस्तों सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या होती है। Then दोस्तों हम देखेंगे इसको with the help of figure, एक फिगर की हेल्प से हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहले इसकी हम डेफिनेशन क्या कहती है। तो दोस्तों इसकी डेफिनेशन कहती है a couple consist of two parallel forces that are equal in magnitude, opposite in sense and do not share a line of action. तो दोस्तों यहाँ पर कपल की डेफिनेशन में मेरी यहाँ पर दोस्तों चार बात निकल कर आती हैं। बिल्कुल इस डेफिनेशन को ब्रेक कर करके यहाँ पर इन टर्म को समझ लेते हैं। तो दोस्तों ये क्या कहती है, a couple consist of two parallel forces, मतलब दोस्तों पहली टर्म क्या है, मेरे यहाँ पर दो पैरेलल forces होते हैं एक कपल के अंदर। ठीक है दोस्तों, that are that are equal in magnitude, उनका जो दोस्तों मैग्नीट्यूड होगा वो क्या होगा, वो इक्वल होगा। ठीक है दोस्तों, अपोजिट इन सेंस या फिर अपोजिट इन नेचर। ठीक है दोस्तों, ये जो मेरे दो पैरेलल forces होंगे ये क्या होंगे, इक्वल इन मैग्नीट्यूड होंगे और अपोजिट इन सेंस या फिर अपोजिट इन नेचर। ठीक है दोस्तों, तीसरी बात, चौथी बात यहां पर क्या है कि do not share a line of action, और वो दोस्तों वो उनकी जो लाइन ऑफ एक्शन होगी वो डिफरेंट डिफरेंट होगी, मतलब वो डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में लगेंगे, डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पर लगेंगे। ठीक है दोस्तों, ये बात समझ में आई। तो दोस्तों यहाँ पर ये मेरे चार पॉइंट निकल कर आते हैं। ठीक है दोस्तों, ये चार पॉइंट क्या है, पहला टू पैरेलल forces, दूसरा जो ये मेरे forces हैं पैरेलल forces हैं वो क्या है, इक्वल इन मैग्नीट्यूड, तीसरी तीसरी बात समझ में आई, अपोजिट इन सेंस, उनका जो सेंस होगा वो क्या होगा दोस्तों मेरे यहाँ पर उनका अलग अलग होगा, डिफरेंट सेंस होगा, वो डिफरेंट नेचर के होंगे। ये भी बात दोस्तों जब मैं आपको ये फिगर दिखाऊंगा नेक्स्ट जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, बिल्कुल इजीली दोस्तों आपको समझ में आ जाएगी कि इसका क्या मतलब है, opposite in sense, opposite in nature, जितने भी यहाँ पर मैंने चारों बात बताई वो बिल्कुल समझ में आ जाएगी। और चौथी बात दोस्तों मैंने क्या बताई आपको, do not share a line of action, उनका जो लाइन ऑफ एक्शन होगा दोस्तों वो अलग अलग होगा। ये मेरी दोस्तों कपल की डेफिनेशन कहती है। अब यहाँ पर दोस्तों हम इन चारों पॉइंट को एक फिगर के अंदर देखते हैं कि मैं एक फिगर के अंदर इन चारों बातों को कैसे ला सकता हूँ, मैं अपनी डेली लाइफ में इनको कहाँ देख सकता हूँ, कहाँ मुझे डेली लाइफ में couples देखने के लिए मिल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों देख लेते हैं, ये ये जो दोस्तों यहाँ पर आपको फिगर दिख रही है ये दोस्तों हमारी क्या है, सभी ने दोस्तों देखी है, सभी ने बचपन से हम देखते हुए आए हैं। ये क्या है दोस्तों हमारा, ये है मेरी पेडल असेंबली। ये एक मेरे पास साइकिल है और इस साइकिल की क्या है, एक पेडल असेंबली है जो हम अपने बचपन से साइकिल को चलाते हुए आ रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर अब हम देख लेते हैं, मैं इस साइकिल वाले, इस पेडल वाले एग्जाम्पल से, ये मेरा दोस्तों यहाँ पर जो फिगर दिख रही है, मैं इस कपल को आपको कैसे एक्सप्लेन करता हूँ देखिए। तो दोस्तों सबसे पहले जो मुझे यहाँ पर दिख रहा है वो क्या है दोस्तों, यहाँ पर ये मैंने क्या बताया था डेफिनेशन में, मेरे क्या होंगे, पहले तो टू पैरेलल forces होंगे। ठीक है दोस्तों, तो मेरे ये रहे देखो पैरेलल forces, एक पैरेलल फोर्स दोस्तों मेरा यहाँ पर ये रहा जो अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, और एक पैरेलल फोर्स दो, दोस्तों मेरा यहाँ पर ये रहा जो मेरी डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। और ये दोस्तों क्या है, एक दूसरे के पैरेलल हैं, कितनी, कुछ एक सर्टेन डिस्टेंस, कुछ एक इनके बीच की सर्टेन डिस्टेंस है। तो ठीक है दोस्तों, इन दोनों क्या है, इन दोनों के बीच की एक सर्टेन डिस्टेंस है, उस डिस्टेंस के बीच में ये दोनों forces एक दूसरे के पैरेलल हैं। ठीक है दोस्तों, ये दो पैरेलल forces आ गए। दूसरी बात दोस्तों उसमें क्या थी, वो क्या थी कि मेरा इनका जो मैग्नीट्यूड है वो क्या है, सेम है। मान लेते हैं ये वाला जो मेरा अपवर्ड फोर्स है ये क्या है, ये मेरा 10 न्यूटन का है, और दोस्तों मान लेते हैं ये जो मेरा डाउनवर्ड वाला फोर्स है ये भी मेरा 10 न्यूटन का है। ठीक है दोस्तों, ये बात समझ में आई। तो मेरी दो कंडीशन सेटिस्फाई होगी। तीसरी क्या है, opposite in sense, opposite in nature. ठीक है दोस्तों, तीसरी बात मेरी ये थी कि ये जो मेरे पैरेलल forces होंगे वो क्या होंगे, मेरे अपोजिट इन नेचर होंगे। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो मेरा एक फोर्स है ये मेरा कहाँ लग रहा है, ये मेरा अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। ठीक है दोस्तों, और ये मेरा कहाँ लग रहा है, ये मेरा डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर मेरी क्या होगी, तीन बात यहाँ पर क्लियर होगी। चौथी बात दोस्तों यहाँ पर क्या थी कि ये मेरी एक लाइन ऑफ एक्शन को शेयर नहीं करते, इनकी जो लाइन ऑफ एक्शन होती है डिफरेंट डिफरेंट होती है। बिल्कुल देखिए इसकी दोस्तों डॉट डॉट लाइन से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। इसकी लाइन ऑफ एक्शन क्या है, ऊपर की तरफ, और इसकी लाइन ऑफ एक्शन क्या है, यहाँ पर नीचे डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो दोस्तों इनकी क्या है, इनकी लाइन ऑफ एक्शन भी डिफरेंट डिफरेंट है। तो दोस्तों ये मेरा एक आइडियल एग्जाम्पल है जो मैंने आपको दिखाया है एक कपल का, कि मेरा एक कपल कैसे जनरेट करता है। और दोस्तों ये मेरा कपल क्या करता है, सिर्फ और सिर्फ बॉडी को क्या करता है, बॉडी में सिर्फ मूवमेंट आता है, बॉडी में सिर्फ मूवमेंट को जनरेट करता है, बॉडी को सिर्फ रोटेट करने का ट्राई करता है। ठीक है दोस्तों, तो मेरी यहाँ पर दोस्तों ये एक डेफिनेशन थी। यहाँ पर मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि कपल क्या होता है। अगर दोस्तों आपको समझ में आ गया है तो बहुत अच्छी बात है। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी जैसे कि मैंने पहले कहा था, अगर आपका कोई डाउट रह जाए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका बिल्कुल रिप्लाई करूंगा। अगर दोस्तों आपको मोमेंट समझ में नहीं आएगा, मोमेंट क्या होता है, तो दोस्तों मैंने उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां जाकर बहुत ईजी ईजी ईजिली उस टर्म को मैंने समझाने की कोशिश की है, आप वहां जाकर उसकी डेफिनेशन को देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching guys.